सो गाइस आगे हमारे पास संसिंग S21 FE 5G मोबाइल फोन काफी टाइम से में इसको सोच रहा था मतलब दो महिने होगे सोचते सोचते कि कौन सा मोबाइल लाया जाए अपडेट करने के लिए क्योंकि यह फोन काफी ज्यादा थोड़ा ओल्ड होगे प्लस यह 4G के साथ आता था और यह वाला फोन जो है यह 5G है फ्लेक्स से लेवल का फोन है अब जो दूसरे फोन मैंने क्यों नहीं लिए उसके रिजन भी आगे बताऊंगा अब जैसे OnePlus होगे रहा है टैनार होगे रहा एलेवन आर जो आ रहा था इसके रेंज में आ रहा था लेकिन कुछ specification है जो इसमे और जो आया था वो भी आया था लेकिन मैंने दोनों को comparison देखा लेकिन ज्यादा बैस्ट मुझे यह वाला लगा तो मैंने इसको जल्दी से मंगा लिया है और देखते हैं इसमें क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं अन्बॉक्सिंग करते हैं एक आपको कुईक रिव्यू हमारा Samsung Galaxy S21 FE 5G इस तरीके से आ जाता है इसमें कुछ आपको specification मिल जाते हैं यह मेरे जो वेरिंट है 8GB 128GB मिलता है इससे उपर वाला वेरिंट नहीं था तो नहीं तो मैं वहीं मंगा था साइन की तरफ Samsung की ब्रेंडिंग है उपर कुछ नहीं है पीछे की तरफ कुछ इसके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी ज्यादा कुछ इसमें दिखाने लाइक नहीं है क्योंकि box बहुत ज्यादा चोटा हो चुका है और इसमें charger आपको अलग से लेना पड़ेगा तो काफी जाद मुझे मस्त लग रहा है कि कमाल का लग रहा है जिसके बारे में आगे बात करते हैं और क्या क्या मिलता है आपको इसमें और आपको सबको पता होगा लगबग कई लोगों वीडियो देख भी चुकी होगी यहाँ पर आपको SIM Ejector टूल मिल जाता है जो आपके SIM क को खोलने के लिए यूज किया जाता है यहां पर मिलता है आपको Type C2 Cable मिल जाती है जिसको आपको चार्ड़ जो है इसका लगबग 1500 से 1200 रुपए का मिल जाता है और सेल में थोड़ा बहुत कम में मिल ही जाता है बाकी इसमें कुछ भी नहीं है बाकी हटाते हैं साइड को फ रीके से जो है फोन सामने आ जाता है नीचे के तरह आपको Type C Cable मिल जाती है जो चार्ड़ जिंग के लिए होता है और यहां पर SIM के लिए मिल जाएगा एक स्पिकर यहां मिल जाएगा एक स्पिकर मिल जाता है साइड के तरह वालियूम आप डाउन करने के लिए एंड लॉक करन लोग बटन और जो यहां पर आप देख रहे होंगे इसका पीछे का कैमरा का मड्यूल जो काफी जबरदस्त है बारा बारा आट मेगा फिक्सल का है और एक फ्लेक्सलाइट यहां पर सामसिंग की ब्रैंडिंग आपको मिल जाती है इसमें जो अच्छी बार लगे मुझ खूलके दिखाते हैं यहां पर आपको डवल श्िंग सपोर्ट मिलेगा लगा सकते हैं लेकिन एक्स्पेंडेवल का नहीं मिलेगा जो थोड़ा मुझे अच्छी बात नहीं लगी तो मुझे रिक्वाइड होते हैं क्योंकि हम एक एक ओंटेंट क्रेटर है यहां पर इन्ह इसको बूट अप करके देख रहे हैं मैंने आपको अल्यडी सेट अप कर चुका हूं और सामने तरफ आपको इसका डिस्प्ले मिल जाता है इस तरीके से जो 2X सूपर एमुलर्ड डिस्प्ले के साथ आजाता है और 120 हर्ट का रेफ्रेश रेट आजाता है जो काफी सही है कोई भी इशू मुझे नहीं लग रहा है अभी भी बिल्कुल टच एकदम सबको पता है कि डिस्प्ले जो होती है सैमसिंग की काफी जादा कमाल की होती है और 32 मेग पिक्सल का सामने दिखने को मिल रहा है आपको चार्जर की बात भी कर लेते हैं यह मैंने अल्डेडी मंगार लिगा था सूपर फास चार्जिंग 25 वोट का है टाइप सी टुसी थोड़ा बहुत आज के समय में देखने को मिल रहा है तो बहुत कम है लेकिन कोई भी ऐसा फो लो करते हैं लेकिन एक गंटे में आपका फूल चार्ज होता है वो हो जाता है लेकिन चलते काफी सही है रैम इसकी 8GB प्लस 128GB के स्टोरेज में है यह मैं नमंगा रखा है और जैसे मैंने बताया है बारा बारा आट में फिक्सल का इसमें कैमरा प्लस OIS इसमें दिया गया है 6.4 इंचिस की डैनेमिक एमुलेट 2X डिस्प्ले दी गई है मतलब एक 4K डिस्प्ले है आप कर सकते हैं और 4500 इमेच का इसमें बैटरी जो होता है वो डिले गया है प्रोसेसर जो है एक्जनोस 21 दिया गया है जो इसमें स्नैप ड्रैगन और इंडिया में नहीं करते हैं लो यूनिट जो थी यह अप्रेल की है और इसमें जो अल्डेडी आया है यह आया है एंड्वाइड 13 के साथ में आया है एंड्वाइड 13 के साथ में देखने को मलता है और वन नॉम्बर टू अपडेट करना पड़ेगा इसमें 13 बजाएंगे आप तो इस तरीके से आज आएग प्रेस करके रखा होगे तो यह चेंजिस होते रहते हैं तो अब में बात करते हैं कि मेरा क्या रिजन था इसको लेने का अब अपन कॉंटेंट क्रेटर है यूटूब वीडियो बनाते हैं तो अपना मोटिव थाइस को कैमरे का जो इस प्राइस में मिल दा था 40,000 करीब जो आज कल जो डील में चल रहा काफी सस्ता है लोगों ने कई बार इसको 30,000 रुपे में भी लिया है लेकिंट कैमरा मेडियूल जो है 12-12,800 जिसे मैं बता है प्लस OIS and 4K सपोर्ट मिलता है और बेस्ट बात यह भी थी जो मैं बता है है रीजन हमारा कैमरे कही था इसमें वीडियो में शूट कर सकते हैं जो काफी अच्छी बात है और एक और फीचर मुझे जिसकी वेसे मैं ने लिया है जैसे कि आप इसमें सामने की तरफ इस तरीके से वीडियो बना रहे हो तो आप इसमें स्विच कर सकते हैं मतला बैक का कैमरा स्विच कर सकते हैं साथ में वी जिब बाकि मुझी यही इसमें बैस्ट लगा है और बहुत अच्छा फोन है मुझे ऐसे कुछ कमी नहीं लगी है बिल्कुल देखिया अब कितना क्लियर कट लग रहा है एकदम स्मूथली पीछे का प्लास्टिक है लेकिन लगता नहीं है अच्छी क्वालिटी का है मुझे को जरूर प्रवाइड कर दूँगा किस तरीके से है तो एक बार मैं आपको इतना ब्लॉग टश्ट दिखा देता हूं और प्लस कुछ फोटो इसके दिखा देता हूं सेल्पी से भी एंड बैक से भी प्लस आपको देखे ब्लॉग में ही अपने जो चलते चलते वीडियो को आप जो है अपना बैक्राउंड का कलर या कुछ ग्लिच होगे रहा जो है वो इसमें चेंजिस कर सकते हैं इसली काफी सही लगा मुझे लेकिन पोटेड में आप जो है अगला कैमरा जो है वो स्वीच नहीं कर पाएंगे यह जो ब्लॉग हो रहा है शूट सैंसिंग के अब देखिए मैं ब्लॉग सूट कर रहा है अब देखिए मैं इस तरीके से दिखा सकता हूँ जैसे कि यहां पर यह वीडियो में शूट कर रहा हूँ और यह मेरे मेडिकल है यह सामने का व्यूव आपको मिल जाएगा यह है इसका डिवल रिकॉर्डिंग वाला फ्रीचर जो आप इस तरह किसे देख रहे हैं अभी सामने से संलाइट आ रही है तो अभी देखिए पिछी तरह जाता हूँ तो ठीक था कवर कर रहा है और यह इसका सामने का अप्रियू दिख रहा है और यह मैं फिच्छी रही दबल केमरा स्मूड आप इसमें यूज़ कर सकते हैं अब अब तो यह दो यह था था इस फोन का सैंसिंग एप स्ट्वन एफ एफ एक च्छोटा सा क्वेक रिव्यू लॉंग तर्म वेविवा आपके लिए जरूर लाओंगा ताकि आपको किसी तरीका से लिखका दो हैं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक चूड़ करें चैन